हाय एवरीवन, मेरा नाम अवनीश, आपका अपने चैनल avanishxyz पर स्वागत है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अवध विश्वविद्यालय अयोध्या द्वारा यूजी पीजी सम सेमेस्टर के एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप होना स्टार्ट हो गए हैं। और साथ ही साथ जिन लोगों के एग्जामिनेशन फॉर्म में जो है ए बी सी I D मतलब अपार आई डी नहीं शो हो रहा था, अब आप सभी लोग चेक करिएगा, आप, आप सभी लोग के एग्जामिनेशन फॉर्म में अपार आई डी शो होने लगा है। चलिए मैं आप सभी लोग को दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं, यहाँ पर ये जब कल एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप कर रहे थे तो इनके A B C I D में यहाँ पर डॉट आ रहा था, लेकिन यहाँ पर जो है अब ये चेंज हो गया है, इनके एग्जामिनेशन फॉर्म में अपार आईडी शो होने लगा है। तो यहाँ पर आप सभी लोग को A B C I D कैसे बनाना है, इसका जो वीडियो है इस वीडियो के बाद में आ जाएगा, तो उस वीडियो को देख करके आप सभी लोग अपना अपार आईडी कार्ड बना लीजिए। और साथ ही साथ कुछ कमेंट ऐसे थे कि बिना अपार आईडी के आप एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं फिलअप कर सकते। यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं, अवध यूनिवर्सिटी के द्वारा अभी जारी किया गया है कि बिना अपार आईडी के आप सभी लोग अपना एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं फिलअप कर सकते हैं, बल्कि जो अपार आईडी कार्ड है मैक्सिमम चांस है कि यूनिवर्सिटी के द्वारा ही आप सभी लोग को बनाया जा रहा है, लेकिन आप सभी लोग अपने खुद से ही अपना अपार आईडी कार्ड बना लीजिएगा। यहाँ पर आप सभी लोग सिक्स सेमेस्टर का एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने के लिए यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हुआ। यहाँ पर आप सभी लोग एन ई पी दो हज़ार बीस even semester under graduate B A B S C B com इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। इस सेक्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपना कोर्स टाइप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद अपने कोर्स का नाम, उसके बाद यहाँ पर अपना सेमेस्टर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना रोल नंबर फिल करके यहाँ सबमिट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हुआ। यहाँ पर अपना कोर्स का टाइप देख सकते हैं। यहाँ पर आपका सेमेस्टर दिया होगा, आपके कॉलेज का नाम, कॉलेज का कोड, फिर उसके बाद यहाँ पर आपका U N number, student type, फिर आपका नाम, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, date of birth, photo signature, mobile number, email ID, Aadhaar card number. उसके बाद यहाँ पर आपका जेंडर कैटेगरी। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं A B C I D card automatically fill है, लेकिन तब भी आप सभी लोग अपना A B C I D card बना लीजिएगा और उसको प्रिंट करके रख लीजिएगा अपने पास। उसके बाद यहाँ पर पेपर कोड देख सकते हैं, उस सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। जब सबमिट पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर इंस्ट्रक्शन आएगा, please check all the details after submit, you can not change your subject and paper. यहाँ पर ऑलरेडी जो यहाँ पर फिल है उसे आप सभी लोग वैसे भी नहीं चेंज कर सकते। यहाँ पर आप सभी लोग ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो है आप सभी लोग का इस प्रकार से फॉर्म सबमिटेड सक्सेसफुली लिख करके आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ओके पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आप सभी लोग अपना रेफरेंस नंबर, कोर्स का टाइप, नाम, क्लास मतलब कौन सा सेमेस्टर, आपके पिताजी का नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, उसके बाद यहाँ पर फीस पेमेंट जो सिक्स सेमेस्टर का है पंद्रह सौ दस रुपये है। सेकंड और फोर्थ सेमेस्टर का एग्जामिनेशन फ़ीस का जो है यूजी का जो है एक हज़ार दस रुपये और पीजी का जो है नौ सौ साठ रुपये है। यहाँ पर मेक पेमेंट पर क्लिक करते हैं। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद कुछ इस प्रकार से पेज ओपन हुआ। यहाँ पर आप सब लोग नीचे स्क्रॉल करके यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं credit card, debit card, net banking या फिर यूपीआई से आप सब लोग अपना जो है एग्जामिनेशन फॉर्म का फीस पेमेंट कर सकते हैं। चलिए मैं फीस पेमेंट करने के बाद आप सभी लोग को दिखाता हूँ कि आपका एग्जामिनेशन फॉर्म का रिप्रिंट कैसा रहेगा। यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से आपके एग्जामिनेशन फॉर्म का प्रीव्यू आ जाएगा। इसका जो है आपको दो प्रिंट निकाल लेना है, एक अपने पास रखना है और एक अपने कॉलेज में जमा कर देना है। यदि आपका जो है किसी कारणवश फीस पेमेंट नहीं हो पाया है तो यहाँ पर आप सभी लोग find examination form number, reference number वाले सेक्शन पर क्लिक करके आप सभी लोग अपना जो है फॉर्म नंबर प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर अपना रोल नंबर फिलअप करेंगे और डेट ऑफ बर्थ फिलअप करेंगे। उसके बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पर जो है आपका रेफरेंस नंबर शो हो जाएगा। इसको यहाँ से आप सभी लोग कॉपी कर लीजिएगा। वहाँ से आप सभी लोग अपना रेफरेंस आईडी कॉपी करने के बाद यहाँ पर पे एग्जामिनेशन फ़ीस 2024 वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर जो है अपना reference number, date of birth fill करके अपना फीस पेमेंट कर सकते हैं। और साथ ही साथ जिन लोगों ने अपना एग्जामिनेशन फॉर्म का फीस पेमेंट कर दिया है, किसी कारणवश उनका रिप्रिंट नहीं निकल पाया है, तो यहाँ पर आप लोग रिप्रिंट एग्जामिनेशन फॉर्म वाले सेक्शन पर जा कर के अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जो है डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर अपना रेफरेंस नंबर या फॉर्म नंबर फिल कीजिएगा, डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद सबमिट पर क्लिक करिएगा। उसके बाद आप सभी लोग का जो एग्जामिनेशन फॉर्म है डाउनलोड हो जाएगा। यदि आप सभी लोग को एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आप सभी लोग कमेंट करके बताइएगा, मैं आपकी कमेंट का उत्तर देने का प्रयास करूंगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद।